देश में कोरोना की तीसरी लहर के मंद पढ़ने के साथ ही चोथी लहर की भविश्वानी सामने आ गई है एक्सपर्स का कहना है कि देश में कोरोना वायरस की चोथी लहर 22 जून के आसपास चुरू हो सकती है चोथी लहर का असर 24 अक्टूबर तक जारी रहेगा चोथी लहर की गमविता हालकी कोरोना वायरस के नए वेरियन के सामने आने पंड भर करेगी कोरोना की चोथी लहर में बुस्टर डोस के साथ ही वैक्सिनेशन की स्थती काफी महतुपून रहेगी IAT कानपूर के रिसर्चर्स ने कहा है कि COVID-19 की चोथी लहर कम से कम चार महिने तक चलेगी यह सांगी की भविश्वानी 21 परवरी को प्री प्रिंट सर्वर पर पब्लिश हुई है एक्सबर्ट का कहना है कि चोथी लहर का कर्व 15 अगस्त से 31 अगस्त तक पीक पर पहुच जाएगा इसके बार में इसमें कमी आना शुरू हो जाएगी यह तीसरी बार है जब IAT कानपूर के रिसर्चर्स ने देश में COVID-19 लहर की भविश्वानी की है उनकी भविश्वानियां विशेश रूप से तीसरी लहर के बारे में लगभग सटीक रही है अपने भविश्वानी के लिए टीम ने सांखी की मोडल का उप्योग कटवे हुए कहा है कि कुरुना की चोथी लहर कुरुना महामारी की शुरुआत के करीब 936 दिन बाद आ सकती है